नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ CLASS12TH का सेकेंड टर्म का PAINTINGSYLLABUS, जैसा कि मैंने आपसे कहा था। तो दोस्तों, आपका जिस तरह से 15 मार्क्स की थ्योरी फर्स्ट टर्म में थी और 35 मार्क्स का प्रैक्टिकल आपका फर्स्ट टर्म में ओवरऑल 50 मार्क्स आपका आ रहा था, इसी तरह से सेकेंड टर्म में भी आपकी 15 मार्क्स की थ्योरी है और 35 मार्क्स का प्रैक्टिकल है। टर्म फर्स्ट में भी आपकी 2 यूनिट थी और टर्म सेकंड में भी आपकी 2 यूनिट हैं, जिसके अंदर से आपकी यूनिट थर्ड है the Bengal school of painting, जिसमें से आपके 8 मार्क्स के क्वेश्चन रखे जाएंगे। और क्वेश्चन, अ, यूनिट 4 है Indian national flag and the modern trends in Indian art, इसमें आपके 7 मार्क्स के क्वेश्चंस रखे जाएंगे। इस तरह से 15 मार्क्स आपके इसमें हो जाता है। अब इस चैप्टर में हमें कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ना है और कौन-कौन से टॉपिक को छोड़ देना है, कौन-कौन से, अ, आर्टिस्ट की पेंटिंग हमें पढ़नी है, उसको हम देख लेते हैं। तो, अ, ये बंगाल स्कूल वाली यूनिट थर्ड में आ जाते हैं। तो, अ, नेशनल फ्लैग वाला चैप्टर आपको पूरा पढ़ना है। इसके अलावा बंगाल स्कूल में आपको उसका डेवलपमेंट आपको बंगाल स्कूल का पढ़ना है, बंगाल स्कूल के फीचर्स यहाँ पर आपको पढ़ने हैं। और थर्ड जो पेंटिंग्स आप बंगाल स्कूल की पढ़ोगे वो पढ़ोगे यात्रा का अंत अवनींद्रनाथ टैगोर की, शिव और सती नंदलाल बोस की, राधिका चुगताई की और मेघदूत रामगोपाल विजयवर्गीय की। और इसके अलावा इंडियन आर्टिस्ट का स्ट्रगल जो उन्होंने किया था फ्रीडम दिलाने के लिए, वो चीज़ आप पढ़ेंगे। यूनिट 4 में आप पढ़ेंगे कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट को और उनकी पेंटिंग्स में आप पढ़ोगे, अ, समुद्र का मान मर्दन करते श्री राम, राजा रवि वर्मा की पेंटिंग है, mother and child Yamini Roy की, हल्दी ग्राइंडर्स अमृता शेरगिल की और मदर टेरेसा एम एफ हुसैन की। इसके अलावा ग्राफिक प्रिंट्स आप पढ़ेंगे बच्चे सोमनाथ होर, देवी ज्योति भट्ट, ऑफ वॉल्स यानी कि दीवारों से सरोकार Anupam Sood, man woman and tree के लक्ष्मण गौड़ और स्कल्पचर आप पढ़ेंगे ट्रिम्प ऑफ लेबर श्रम की विजय डीपी राय चौधरी की, संथाल परिवार रामकिंकर बैज, चीखें क्राइज एंड हियर्ड अमरनाथ सैगर की और गणेश पीवी जानकी राव। तो दोस्तों ये था आपका थ्योरी का सिलेबस जो आपका 15 मार्क्स का है। 35 नंबर के प्रैक्टिकल में आपने क्या करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो नेचर एंड ऑब्जेक्ट स्टडी आपका 25 नंबर का आ रहा है और पोर्टफोलियो आपका 10 का आ रहा है। जैसे कि आपने फर्स्ट टर्म में अपना, अ, अ, 25 नंबर का एक चित्र बनाया है जिसके अंदर आपने कंपोजिशन बनाई है और इसके अलावा पोर्टफोलियो असेसमेंट्स के कुछ चित्र बनाए हैं। इसी तरह से अभी, अ, सेकेंड टर्म में आपको नेचर ऑब्जेक्ट बनाना है और 10 नंबर का आपका पोर्टफोलियो असेसमेंट रहने वाला है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे साथ बने रहें।